हेलो फ्रेंड्स, मेरे Smart Cook channel में आपका स्वागत है। मेरा नाम मनीषा है। आज मैं आपको dhokla बना करके दिखाऊंगी। यहाँ सबसे पहले मैंने बेसन लिया है, एक कटोरी मैंने छान के तैयार कर लिया है। इसमें चुटकी भर हल्दी डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ी सी चीनी डालेंगे, आधा चम्मच। इन सबको हम अच्छे से मिलाएंगे। अब यहाँ धीरे धीरे मैं पानी ऐड कर रही हूँ इसके अंदर। एकदम बढ़िया घोल तैयार हो गया है। मैंने यहाँ बारीक कटी हुई मिर्ची भी डाली है। इन्हें अच्छे से मिलाएंगे। थोड़ा सा पानी कम लग रहा है मेरे को, इसलिए मैंने थोड़ा पानी ऐड किया है। आप देख सकते हैं मैंने कैसे पतला कर रखा है। अब इसमें मैंने थोड़ा सा मीठा सोडा डाला है, जो मीठा खाने वाला सोडा होता है वो सोडा डाला है। अब इसे मिला कर के मैंने धर दिया था। अब फाइनली मैं इसमें इनो डाल रही हूँ और ऊपर से नींबू डाल रही हूँ। अब इसे अच्छे से मिलाएंगे, एक ही डायरेक्शन में इसे घुमाते रहें। अब मैंने यहाँ पानी गर्म कर लिया है एक भगोने के अंदर और कटोरी धर के मैं उसके अंदर डाल के धर रही हूँ। मेरे पास स्टैंड नहीं था इसलिए मैंने इसका इस्तेमाल किया। आप देख सकते हैं बन के तैयार हो गया है। करीबन मैंने बीस मिनट के लिए इसको ढक के रख दिया था। इसकी चारों तरफ से चाकू की मदद से हटाएंगे। आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट हैं, जाली वाले बन गए हैं। यहाँ मैंने तेल ले लिया है और राई के दाने डाल रही हूँ मैं। यहाँ जब चटक जाए जब मैं इसमें मिर्ची डालूंगी। ये मैंने मिर्ची डाल दी है लंबी लंबी काट के। थोड़ी सी मैं चीनी डाल रही हूँ और थोड़ा सा नमक और थोड़े कड़ी पत्ते पाँच सात। अब मैं नींबू का रस डाल रही हूँ। खट्टे मीठे बनते हैं ना, इसीलिए इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाला जाता है और थोड़ी चीनी। अब मैं आधा गिलास इसमें पानी ऐड कर रही हूँ। उबलने के बाद हम गैस बंद कर देंगे। हमारे dhokla बनके तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं, घर पे ज़रूर बनाएं, बहुत अच्छी रेसिपी है, एकदम सिंपल है। और कमेंट में अपना सुझाव देना ना भूलें। और दोस्तों अगली वीडियो बने जब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।